युहन्ना रचित सूसमाचार अध्याए ए आदी में वचन था और वचन परमेश्वर के साथ था यही आदी में परमेश्वर के साथ था सब कुछ उसी के द्वारा उत्पन हुआ और जो कुछ उत्पन हुआ है उसमें से कोई भी वस्तु उसके बिना उत्पन ना हुई उसमें जीवन था और वो जीवन मनुष्यों की जोती थी और जोती अंधकार में चमकती है और अंधकार ने उसे ग्रहन ना किया एक मनुष्य परमेश्वर की ओर से आ उपस्थित हुआ जिसका नाम युहन्ना था वो गवाही देने आया कि जोती की गवाही दे कि सब उसके द्वारा विश्वास लाएं वो आप तो वो जोती ना था परन्तु उस जोती की गवाही देने के लिए आया था सच्चे जोती जो हर एक मनुष्य को प्रकाशित करती है जगत में आने वाली थी वो जगत में था और जगत उसके द्वारा उत्पन हुआ और जगत ने उसे नहीं बह जाना वो अपने घर आया और उसके अपनों ने उसे ग्रहन नहीं किया परन्तु जित्रों ने उसे ग्रहन किया उसने उन्हें परमेश्वर की संतान होने का अधिकार दिया अर्थार्थ उन्हें जो उसके नाम पर विश्वास रखते हैं वे ना तो लोहू से ना शरीर की इच्छा से ना मनुष्य की इच्छा से परंतु परमेश्वर से उत्पन हुए हैं और वचन देहेधारी हुआ और अनुग्रहे और सच्चाई से परिपूर्ण होकर हमारे बीच में टेरा किया और हमने उसकी ऐसी महिमा देखी जैसी पिता के इकलावते की महिमा युहन्ना ने उसके विशय में गवाही दी और पुकार कर कहा ये वही है जिसका मैंने वर्णन किया कि जो मेरे बाद आ रहा है मुझसे बढ़कर है क्योंकि वो मुझसे पहले था क्योंकि उसकी परिपूर्णता से हम सबने प्राप्त किया अर्थात अनुग्रह पर अनुग्रह इसलिए कि विवस्था तो मुझसा के द्वारा दी गई परन्तु अनुग्रह और सच्चाई ये शुमसी के द्वारा पहुची पर मेश्वर को किसी ने कभी नहीं देखा एक लोता पुत्र जो पिता की गौद में है उसी ने उसे प्रगट किया युहन्ना की गवाही ये है कि जब यहूदियों ने यरुशलेम से याजकों और लेवियों को उससे ये पूछने के लिए भेजा कि तू कौन है तो उसने ये मान लिया और इनकार नहीं किया परन्तु मान लिया कि मैं मसी नहीं हूँ तब उन्होंने उससे पूछा तो फिर तु कौन है? क्या तु एलिया है? उसने कहा, मैं नहीं हूँ. तो क्या तु वो भविश्य द्वक्ता है? उसने उत्तर दिया कि, नहीं. तब उन्होंने उससे पूछा, फिर तु है कौन? ताकि हम अपने भेजने वालों को उत्तर दें. अपने विश्य में क्या कहता ह उसने कहा जैसा यशाया भविश्य द्वक्ता ने कहा है मैं जंगल में एक पुकारने वाले का शब्द हूँ कि तुम प्रभु का मार्ग सीधा करो ये फरीसियों की ओर से भेजे गए थे उन्होंने उससे ये प्रश्ण पूछा कि यदि तु ना मसी है और ना एलिया और ना वो भविश्य दपता है तो फिर बप्तिस्मा क्यों देता है युहन्ना ने उनको उत्तर दिया कि मैं तो जल्द से बप्तिस्मा देता हूँ परन्तु तुमारे बीच में एक व्यक्ति खड़ा है जिसे तुम नहीं जानते अर्थार्ट मेरे बाद आने वाला है जिसकी जूती का बंध मैं खोलने के योग्य नहीं ये बातें यर्दन के पार पैतनिया में हुई जहां युहन्ना प्तिस्मा देता था दूसरे दिन उसने येशु को अपनी ओर आते देख कर कहा देखो ये परमेश्वर का मेमना है जो जगत का पाप उठा ले जाता है ये वही है जिसके विशय मैंने कहा था कि एक पुरुष मेरे पीछे आता है जो मुझसे श्रेष्ट है क्योंकि वो मुझसे पहले था और मैं तो उसे पहचानता न था परमतु इसलिए मैं जल से बब्तिस्मा देता हुआ आया कि वो इस्राइल पर प्रकट हो जाए और युहन्ना ने ये गवही दी कि मैंने आत्मा को कबूतर की नाई आकास से उतरते देखा है और वो उस पर ठहर गया और मैं तो उसे पहचानता नहीं था परन्तु जिसने मुझे जल से बब्तिस्मा देने को भेजा उसीने मुझसे कहा कि जिस पर तु आत्मा को उतरते देखे वही पवित्र आत्मा से बब्तिस्मा देने वाला है और मैंने देखा और गबाही दी है कि यही परमेश्वर का पुत्र है दूसरे दिन फिर युहन्ना और उसके चेलों में से दोजन खड़े हुए थे और उसने येशु पर जो जा रहा था दृष्टी करके कहा देखो ये परमेश्वर का मेम्डा है तब वे दोनों चेले उसकी ये सुनकर येशु के पीछे हो लिए येशु ने फिरकर और उनको पीछे आते देखकर उनसे कहा तुम किसकी खोज में हो? उन्होंने उससे कहा हे रब्बी, अर्थार्थ, हे गुरु, तु कहा रहता है? उसने उनसे कहा चलो तो देख लोगी तब उन्होंने आकर उसके रहने का स्थान देखा और उस दिन उसी के साथ रहे और ये दस्वे घंटे के लगभग था उन तोनों में से जो युहन्ना की बात सुनकर येशु के पीछे हो लिये थे एक तो शमौन पत्रस का भाई अंधरियास था उसने पहले अपने सगे भाई शमौन से मिलकर उससे कहा के हमको हमको खृस्ट मसी मिल गया वो उसे येशु के पास लाया येशु ने उस पर द्रिष्टी करके कहा के तू युहन्ना का पुत्र शमौन है तु काइफा, अर्थात, पत्रस कहलाएगा दूसरी दिन यिश्यू ने गलील को जाना चाहा और फिलिपुस से मिलकर कहा मेरे पीछे हो ले फिलिपुस तो अंद्रियास और पत्रस के नगर बैच सैदा का निवासी था फिलिपुस ने नतनेल से मिलकर उससे कहा के जिसका वर्णन मुसा ने विवस्था में और भविश्य द्वक्ताओं ने किया है वो हमको मिल गया है वो यूसुफ का पुत्र येश्यू नासरी है नतनेल ने उससे कहा क्या कोई अच्छी वस्तु भी नासरत से निकल सकती है फिलिपुस ने उससे कहा चल कर देख लें येश्यू ने नतनेल को अपनी ओर आते देख कर उसके विशय में कहा ये सचमुच इसराइली है इसमें कपट नहीं नतनेल ने उससे कहा तु मुझे कहां से जानता है येश्यू ने उसको उत्तर दिया उससे पहले कि फिलिपुस ने तुझे बुलाया जब तु अंजीर के पेड के तले था तब मैंने तुझे देखा था नतनेल ने उसको उत्तर दिया कि हे रब्बी तु परमेश्वर का पुत्र है तु इस्राइल का महाराजा है येश्यू ने उसको उत्तर दिया मैंने जो तुझे से कहा कि मैंने तुझे अंजीर के पेड के तले देखा तु इसलिए विश्वास करता है तु इससे बड़े बड़े काम देखेगा फिर उससे कहा, मैं तुमसे सच सच कहता हूँ कि तुम स्वर्ग को खुला हुआ और परमेश्वर के स्वर्ग दूतों को उपर जाते और मनुष्य के पुत्र के उपर उतरते देखोगे झाला है